C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः की संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Ruchira भाग एक।
षष्ठवर्गाय संस्कृतपाठ्यपुस्तकम्। Ruchira प्रथमो भागः। Parishishtam. पृष्ठ संख्या अठासी से पृष्ठ संख्या संतानवे तक। कारक विभक्ति परिचयः। वाक्ये क्रियायाः साक्षात् अन्वयः। येन पदेन शब्देन वा सह भवति तत्पदं कारकं भवति। कारकाणाम् अर्थं प्रकटयितुं येषां प्रत्ययानां संयोजनं शब्दैः सह भवति, ते प्रत्ययाः कारकविभक्तयः भवन्ति। यथा छात्राः, दशरथस्य सुतः, रामः, दण्डकारण्यात्, लङ्कां गत्वा युद्धे रावणं बाणेन हत्वा विभीषणाय लंका राज्यम अयच्छत्। इन शब्दों को चार स्तंभ के माध्यम से बताया गया है। जैसे क्रम संख्या एक स्तंभ है, दूसरा स्तंभ है शब्दों का, तीसरा है कारक का और चौथा है विभक्ति का। यहाँ पर सविशेष हमें शब्द, कारक और विभक्ति वाले स्तंभों पर ध्यान देना है। प्रथम स्तंभ में जो जो शब्द हैं उसकी प्रथम पंक्ति में सुतः और रामः है, कारकम के सामने कर्ता है और विभक्ति प्रथमा है। इसी प्रकार लंकाम रावणम और लंका राज्यम कर्मकारक है जिसमें द्वितीया विभक्ति है। बाणेन शब्द करण कारक है और इसमें तृतीया विभक्ति है। विभीषणाय संप्रदान कारक है और इसमें चतुर्थी विभक्ति है। दंडकारण्यात अपादान कारण है और इसमें पंचमी विभक्ति है। युद्धे अधिकरण कारक है और इसमें सप्तमी विभक्ति है। विशेषः षष्ठी विभक्तेः अर्थ संबंधः अस्ति। संबंधः संबोधनं च कारकं न भवति। उदाहरणं दशरथस्य। हे छात्राः।
इति पदयोः साक्षात् अन्वयः क्रियया अयच्छत् इत्यनेन पदेन सह नास्ति। अतः संस्कृते एते पदे कारके न भवतः। शब्दरूपाणि। अकारांत पुल्लिंग शब्दः। बालक। एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं। इसमें बालक शब्द का शब्द रूप दिया जा रहा है। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन विभक्ति के अनुसार। प्रथमा विभक्ति। बालकः, बालकौ, बालकाः। द्वितीया विभक्ति। बालकं, बालकौ, बालकान्। तृतीया विभक्ति। बालकेन, बालकाभ्यां, बालकैः। चतुर्थी विभक्ति। बालकाय, बालकाभ्यां, बालकेभ्यः। पंचमी विभक्ति। बालकात्, बालकाभ्यां, बालकेभ्यः। षष्ठी विभक्ति। बालकस्य, बालकयोः, बालकानां। सप्तमी विभक्ति। बालके, बालकयोः, बालकेषु। और संबोधनम, हे बालक, हे बालकौ, हे बालकाः। एवमेव नृप, देव, राम, पितामह, पंडित इत्यादीनाम् अकारांत पुंलिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। आकारांत स्त्रीलिंग शब्दः बालिका। यहाँ बालिका शब्द के भी रूप प्रथमा, द्वितीया, तृतीया आदि विभक्ति के अनुसार एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में दिए जा रहे हैं। प्रथमा विभक्ति बालिका, बालिके, बालिकाः। द्वितीया विभक्ति बालिकां, बालिके, बालिकाः। तृतीया विभक्ति बालिकया, बालिकाभ्यां, बालिकाभिः। चतुर्थी विभक्ति बालिकायै, बालिकाभ्यां, बालिकाभ्यः। पंचमी विभक्ति बालिकायाः, बालिकाभ्यां, बालिकाभ्यः। षष्ठी विभक्ति बालिकायाः, बालिकयोः, बालिकानां। सप्तमी विभक्ति बालिकायां, बालिकयोः, बालिकासु। और संबोधन में हे बालिके, हे बालिके, हे बालिकाः। एवमेव लता, रमा, माला, कलिका इत्यादीनाम् आकारांत स्त्रीलिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। अकारांत नपुंसकलिंग शब्दः यहाँ पुष्प शब्द का रूप दिया जा रहा है उसी विभक्ति क्रम में और वचन क्रम में। प्रथमा विभक्ति में पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, द्वितीया पुष्पम पुष्पे पुष्पाणि, तृतीया विभक्ति पुष्पेण पुष्पाभ्याम पुष्पैः, चतुर्थी विभक्ति पुष्पाय पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्यः, पंचमी विभक्ति पुष्पात् पुष्पाभ्याम पुष्पेभ्यः, षष्ठी विभक्ति पुष्पस्य पुष्पयोः पुष्पाणाम, सप्तमी विभक्ति पुष्पे पुष्पयोः पुष्पेषु। संबोधनम हे पुष्प, हे पुष्पे, हे पुष्पाणि। एवमेव फल, पुस्तक, नगर, मित्र, उद्यान इत्यादीनाम् अकारांत नपुंसकलिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। इकारांत पुल्लिंग शब्दः, इसके लिए यहाँ मुनि शब्द का रूप दिया जा रहा है। पुरानी पद्धति से ही एक वचन, द्विवचन, बहुवचन और प्रथमा, द्वितीया, तृतीया आदि विभक्ति को हम समझेंगे। मुनि मुनि मुनयः, मुनिम मुनि मुनीन, मुनिना मुनिभ्याम मुनिभिः, मुनये मुनिभ्याम मुनिभ्यः, मुनेः मुनिभ्याम मुनिभ्यः, मुनेः मुन्योः मुनीनां, मुनौ मुन्योः मुनिषु, हे मुने, हे मुनि, हे मुनयः। एवमेव कवि, हरि, रवि, कपि इत्यादीनाम् इकारांत पुल्लिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। उकारांत पुल्लिंग शब्दः, यहाँ पर विभक्ति और वचन के अनुसार भानु शब्द का रूप दिया जा रहा है। प्रथमा विभक्ति में भानुः भानु भानवः, द्वितीया विभक्ति में भानुम भानु भानून, तृतीया विभक्ति में भानुना भानुभ्याम भानुभिः, चतुर्थी विभक्ति में भानवे भानुभ्याम भानुभ्यः, पंचमी विभक्ति में भानोः भानुभ्याम भानुभ्यः, षष्ठी विभक्ति में भानोः भान्वोः भानूनाम, सप्तमी विभक्ति में भानौ भान्वोः भानुषु और संबोधन में हे भानो, हे भानु, हे भानवः।
एवमेव शिशु, साधु, गुरु, विष्णु इत्यादीनाम् उकारांत पुल्लिंग शब्दानां रूपाणि भवन्ति। इन शब्द रूपों के बाद अब कुछ धातु रूप दिए जा रहे हैं, जिन धातु रूपों में पाँच लकारों का प्रयोग है। ये लकार हैं लट लकार, लृट लकार, लंग लकार और लोट लकार। पुरुष है प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष और वचन पूर्ववत एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। सबसे पहले पठ धातु के रूप, लट लकार यानी वर्तमान काल में। प्रथम पुरुष में पठति, पठतः, पठन्ति। मध्यम पुरुष में पठसि, पठथः, पठथ। उत्तम पुरुष में पठामि, पठावः, पठामः। भविष्यत कालिक लृट लकार में पठ का रूप है। प्रथम पुरुष में पठिष्यति, पठिष्यतः, पठिष्यन्ति। मध्यम पुरुष में पठिष्यसि, पठिष्यथः, पठिष्यथ। और उत्तम पुरुष में पठिष्यामि, पठिष्यावः, पठिष्यामः। भूतकाल के लंग लकार में पठ धातु का रूप है। प्रथम पुरुष में अपठत, अपठताम, अपठन। मध्यम पुरुष में अपठः, अपठतम, अपठत। उत्तम पुरुष में अपठम, अपठाव, अपठाम।
पठ धातु लोट लकार। प्रथम पुरुषः पठतु, पठताम, पठन्तु। मध्यम पुरुषः पठ, पठतम, पठत। उत्तम पुरुषः पठानि, पठाव, पठाम। एवमेव हस, चल, खेल, खाद, पा अथवा पिब, दृश अथवा पश्य, धाव, पत, भ्रम, लिख, इश अथवा इच्छा, मिल प्रभृतीनां धातूनां रूपाणि भवन्ति। गम अथवा गच्छ धातु, जिसका अर्थ होता है जाना, लट लकार अर्थात वर्तमान काल, धातु रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुषः गच्छति, गच्छतः, गच्छन्ति। मध्यम पुरुषः गच्छसि, गच्छथः, गच्छथ। उत्तम पुरुषः गच्छामि, गच्छावः, गच्छामः।
गम धातु लिरिट लकार अर्थात भविष्यत काल। धातु रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुषः गमिष्यति, गमिष्यतः, गमिष्यन्ति। मध्यम पुरुषः गमिष्यसि, गमिष्यथः, गमिष्यथ। उत्तम पुरुषः गमिष्यामि, गमिष्यावः, गमिष्यामः।
गम धातु का लंग लकार यानी भूतकाल में रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष में अगच्छत, अगच्छताम, अगच्छन। मध्यम पुरुष में अगच्छः, अगच्छतम, अगच्छत। उत्तम पुरुष में अगच्छम, अगच्छाव, अगच्छाम। लोट लकार अर्थात आज्ञार्थक या आदेशार्थक रूप में गम धातु का इस प्रकार रूप चलता है। प्रथम पुरुष में गच्छतु, गच्छताम, गच्छन्तु। मध्यम पुरुष में गच्छ, गच्छतम, गच्छत और उत्तम पुरुष में गच्छानि, गच्छाव, गच्छाम। स्था धातु जिसका अर्थ होता है ठहरना, हम इसको यदा कदा तिष्ठ भी कह देते हैं। इसका लट लकार अर्थात वर्तमान काल में रूप इस प्रकार चलता है। प्रथम पुरुष में तिष्ठति, तिष्ठतः, तिष्ठन्ति। मध्यम पुरुष में तिष्ठसि, तिष्ठतः, तिष्ठथ। उत्तम पुरुष में तिष्ठामि, तिष्ठावः और तिष्ठामः। लृट लकार में इसी स्था धातु का रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष में स्थास्यति, स्थास्यतः, स्थास्यन्ति। मध्यम पुरुष में स्थास्यसि, स्थास्यथः, स्थास्यथ। उत्तम पुरुष में स्थास्यामि, स्थास्यावः, स्थास्यामः। लंगलकार अर्थात भूतकाल में स्था धातु का रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष में अतिष्ठत, अतिष्ठताम, अतिष्ठन। मध्यम पुरुष में अतिष्ठः, अतिष्ठतम, अतिष्ठत। उत्तम पुरुष में अतिष्ठम, अधिष्ठाव, अधिष्ठाम। स्था धातु का लोट लकार में रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष में तिष्ठतु, तिष्ठताम, तिष्ठन्तु। मध्यम पुरुष में तिष्ठ, तिष्ठतम, तिष्ठत। उत्तम पुरुष में तिष्ठानि, तिष्ठाव, तिष्ठाम।
नी धातु, जिसका अर्थ लेना या ले जाना होता है, इसका लट लकार में रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष में नयति, नयतः, नयन्ति। मध्यम पुरुष में नयसि, नयथः, नयथ। उत्तम पुरुष में नयामि, नयावह, नयामः। लृट लकार में रूप प्रथम पुरुष में नेष्यति, नेष्यतः, नेष्यन्ति। मध्यम पुरुष में नेष्यसि, नेष्यथः, नेष्यथ। उत्तम पुरुष में नेष्यामि, नेष्यावह, नेष्यामः। लंग लकार अर्थात भूतकाल में नी धातु का रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष में अनयत, अनयताम, अनयन। मध्यम पुरुष में अनयः, अनयतम, अनयत। उत्तम पुरुष में अनयम, अनयाव, अनयाम। नी धातु का लोट लकार में रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष नयतु, नयताम, नयन्तु। मध्यम पुरुष नय, नयतम, नयत। उत्तम पुरुष नयानि, नयाव, नयाम। चिंत धातु, जिसका अर्थ सोचना होता है, इसका भी रूप चारों लकारों में यहाँ दिया जा रहा है। लट लकार में इसका रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष चिंतयति, चिंतयतः, चिंतयन्ति। मध्यम पुरुष चिंतयसि, चिंतयथः, चिंतयथ। उत्तम पुरुष चिंतयामि, चिंतयावः, चिंतयामः। लृट लकार में इसका रूप इस प्रकार है। प्रथम पुरुष में चिंतयिष्यति, चिंतयिष्यतः, चिंतयिष्यन्ति। मध्यम पुरुष में चिंतयिष्यसि, चिंतयिष्यथः, चिंतयिष्यथ। और उत्तम पुरुष में चिंतयिष्यामि, चिंतयिष्यावः, चिंतयिष्यामः। चिंत धातु का लंग लकार यानी भूतकाल में इस प्रकार है रूप। इस भूतकाल को कभी-कभी अतीत काल भी कहा जाता है। प्रथम पुरुष में अचिंतयत, अचिंतयताम, अचिंतयन। मध्यम पुरुष में अचिंतयः, अचिंतयतम, अचिंतयत। उत्तम पुरुष में अचिंतयम, अचिंतयाव, अचिंतयाम।
और लोट लकार में प्रथम पुरुष में चिंतयतु, चिंतयताम, चिंतयन्तु। मध्यम पुरुष में चिंतय, चिंतयतम, चिंतयत। उत्तम पुरुष में चिंतयानि, चिंतयाव, चिंतयाम। उपर्युक्तानुसारमेव हस, चल, खेल, खाद, पा, दृश, धाव, पत, भ्रम, लिख, इश, मिल प्रभृतीनां धातूनां रूपाणि भवन्ति।
Ruchira भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक वाचन स्वर डॉक्टर पंकज मिश्र, ध्वनियांकन बटीलैंग लिंगदोह, निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T. New Delhi, Bharat.